कुछ दिनों पहले ही हाइदराबाद इपसी ने अपने टीम के लिए एक नए स्ट्राइकर जोनाथन मोया को साइन किया है आज हम इस वीडियो में जोनाथन मोया को लेकर ही 10 फैक्ट्स को जानेंगे सो में हुआ आपके साथ आपका होस्ट अंकन और लेस्ट गेट इंटो दा वीडियो सो फास्ट फैक्ट है जोनाथन मोया के इंटरनेशनल कियार को लेकर सो जोनाथन मोया कोस्टरियक के नाशनल टीम के तरप से टोटल 15 मैचेस खेले ही और वो 2022 वर्ल कप क्वालिफिकेशन राउंड के कोस्टरिकन टीम के मेंबर भी थे बट अनफोर्चोनेटल वो वर्ल कप स्क्वाड में जगा नहीं बना पाए जोनाथन मोया ने अपने लास्ट इंटरनेशनल मैच कोस्टरिकन नाशनल टीम के तरप से खेले थे 2021 में वर्ल कप क्वालिफिकेशन में ही USA के खिला और इसी के साथ साथ जोनाथन मोया ने कोस्टरिकन अंडर 17 अंडर 20 टीम को भी रिप्रेजेंट किया है and second fact है Jonathan Moya के club career को लेकर Jonathan Moya के पास Costa Rican first division, Ukraine first division, La Liga second division and South Korea के second division में खेलने का experience है third fact है Jonathan Moya के position को लेकर specially Jonathan Moya एक striker कभी बट वो कभी-कभी as a right midfielder है और इसके साथ as a right winger भी खेल सकते हैं यानि कि वो एक versatile striker है जो striking में भी खेल सकते हैं इसके साथ midfielder और winger पे भी खेल सकता है fact no.4 Jonathan Moya ने total अपने career में 122 goals score किया है जिन में से 50 goals वो first half में and 64 goals वो second half में score किया है fact no.5 Jonathan Moya का first division football में debut हुआ था 15th Gen 2012 में Costa Rican first division team Santos de Gualipis से fact no.6 Jonathan Moya ने अभी तक अपने career में एक ही hatric score किया है जो उन्होंने किया था 2020 में L.A.J.U.N.S में खेलते हुए no.7 fact है उनके academy को लेकर तो Jonathan Moya Costa Rica के one of the famous academy Sparisa के academy product थे और ये Sparisa academy एक से एक बार कर Costa Rican national team के लिए prayer produce किया है और इस academy का ही product है Kayla Nevis जो PSG के current goalkeeper है और इस Sparisa academy में खेलते हुए ही उनको scout किया गया था Costa Rican under 17 and under 20 team के लिए जहां उन्होंने एक अच्छा ही performance दिया था और इसके साथ-साथ वो Costa Rican under 17 World Cup team के भी member थे और अपने पूरे youth career और बाद में जाके अपने main career के कुछ time वो इस Sparisa के team में ही खेले है नमबर 8 जोनाथन मोया ने अपने career में सबसे ज़्यादा goal score किया है एक ही team के खिलाब जो के Costa Rican fast division के club Cartha Guinness इस team के खिलाब जोनाथन मोया ने total 10 goals and 4 assists किया है फैक्ट नमबर 9 जोनाथन मोया ने अपने ज़्यादा match Kiss खेला है एक ही club से वो ऐलाजूएलेंच इस club से जोनाथन मोया ने total 108 matches खेला है और इस club से ही जोनाथन मोया को सबसे ज़्यादा success मिला है ये total एलाजूएलेंच से वो 108 match में 32 goals and 22 assists किया था फैक्ट नमबर 10 जोनाथन मोया साउथ कोरिया के किसी भी लिग में खेलने बाले 4th कोस्टर रिकन थे जोनाथन मोया ने 11 जनुवारी 2021 में साउथ कोरिया के 2nd डिविशन के क्लाब यानि की K2 लिग के क्लाब एपसी एन वांग में साइन किया था और इस एपसी एन वांग में खेलते हुए ही जोनाथन मोया ने अपने केरियार का बेस पारफॉरमेंस दिया था जिसमें टोडल 68 मैचों में 29 गोल and 6 एसिस्ट किया था और हाइदराबाद FC जॉइन करने से पहले वो इस FC N1 में ही खेलते थे सो आब आते हैं फाइनाली जोनाथन मोया कैसा प्लेयर है देखो जोनाथन मोया एक गोल स्कोरर है यह सबको पता है क्योंकि वो नॉर्माली एक स्ट्राइकर है तो गोल तो इसकोर करेगा ही सो जोनाथन मोया में क्या स्पेशालिटी है आप देखो जोनाथन मोया का हाइट है 6 स्पीड और वो अपने हाइट का एकदम से प्रॉपर यूज़ करता है और जोनाथन मोया अपने पैर से ज़्यादा हेट से गोल करना ज़्यादा पसंद करते है क्योंकि मैंने जितने भी सारे उनके गोल के वीडियो देखा के उनमें से मैक्सिमाम वो हेट से ही गोल किया है और वो कर पाता ही क्योंकि उनके height है 6 फी तो जोनाथन मोया dead ball situation में ज़्यादा dangerous होते हैं वो ISL टेम के लिए भी वो ज़्यादा dangerous होंगे कि फिर वो hit एकडम से hit करके goal ज़्यादा score कर पाते हैं और hit करने में वो एकडम से specialization है so वो dead ball situation में deadly हो सकते हैं and second आते हैं एकडम proper position पे रहे ना तो एकडम goal करने के लिए जो सही position होता है वो उधर ही रहते हैं so वो एक goal getter इसलिए है एकडम proper marking एकडम proper position जहाँ ball आ सकता है वो पहले से ही उधर पहुच जाते हैं और अपने pair या hit से goal कर देते हैं और ऐसा ही proper player की ज़रूरत था हाइदराबाद FC को क्योंकि सभी जानते हैं हाइदराबाद FC का आप कैसा condition है उन्होंने ठीक से signing भी नहीं किया है और उनके coach कैसा performance देगा क्योंकि उस पे भी question से कई सारे बट सीजन स्टार्ट होगा देन हम उनको जाज करेंगे यही जादा बहतर होगा सीजन से पहले जाज करना ठीक नहीं है सो हाइदराबाद FC के पास ओगबेचे है और इसके सार सार जोनाथन मुया भी आ चुकी है अब जोनाथन मुया का एस 31 है और ओगबेचे का एक 38 है अब obviously जोनाथन मुया I think starting 11 में रहेंगे सभी match के लिए और backup में ओगबेचे आएंगे हाइदराबाद FC के पास एक ऐसा striker है who can score goal but उनको क्या हाइदराबाद FC के बागी के players ball supply दे पाएंगे ये big question होगा Siberio, Toro जैसे और भी कैसे big names जो इस हाइदराबाद FC के backbone थे वो अब नहीं है इस team में और हाइदराबाद FC अभी भी financial issue से ठीक तरीके से recover नहीं कर पाया है तो ये team अभी भी full तरीके से complete नहीं हुआ है अब Jonathan Moya को लाओ या फिर और भी काई big name strikers को लाओ बट जब तक उनको ठीक तरह से ball supply नहीं दिया जाएगा they can't score goal so अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा and make sure कि आप इस चैनल को subscribe किये है and हमारे सभी social media handles को follow कीजिए नीचे आपको links मिल जाएगा और इसके साथ साथ नीचे Indian football related और भी कैसे रे वीडियो आपको suggest कर रहा होगा उन वीडियो को भी देखिए मिलते हैं आप से next वीडियो में तब तक के लिए अलविदा जाएगी